ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 8th class के लिए chapter number 16 Playing With Numbers mathematics, और उसमें ये ट्राई these है पेज नंबर 253 के ऊपर। यहाँ एक और प्ले आपके सामने मौजूद है जिसके अंदर मीनाक्षी और सुंदरम ये ही इसको प्ले कर रहे हैं। इस बार मीनाक्षी की टर्न है। मीनाक्षी कहती हैं think of any 3 digit number, कोई एक 3 डिजिट का नंबर सोचो। तो मैं भी साथ में इसको कर देता हूं ताकि आप इसमें कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो वो कहती है कि एक नंबर सोचो, तो वो 3 डिजिट का नंबर ये हो सकता है जैसे ए बी सी, ओके। अब फिर वो क्या कहती है, all right I have done so. Sundaram कहता है कि मैंने ऐसा कर दिया है, ठीक है। Meenakshi, now use this number to form 2 more 3 digit numbers like this. अब उस नंबर का इस्तेमाल करके 3 और नंबर आपको बनाने हैं, जैसे कि कहा है अगर वो ए बी सी फॉर्म है तो पहले सी ए बी बनाओ, यानी कि ए बी सी है ये, तो क्या करेंगे इसको सी ए बी, तो जो ये नंबर है ये प्लेस करेगा इधर की तरफ, मतलब यहाँ आ जाएगा, तो ये हो गया सी ए बी। फिर अगला नंबर है, दूस-, जो नंबर एक और नंबर बनाना है वो होगा बी सी ए फॉर्म, यानी कि जैसे ये उठ करके पहली पोजीशन पर आ गया था इस तरफ 100 प्लेस पे, वैसे ही बी जो है ये 100 प्लेस पे यहाँ पे आएगा, तो बनेगा बी सी ए, ठीक है। फिर now add them up, अब इन तीनों को ऐड करना है और फिर उसे 37 से डिवाइड करना है। अब वो कहती है कि इसमें भी कोई रिमाइंडर नहीं बचेगा, यानी कि जो नंबर बनेगा वो 37 का मल्टीपल होगा। तो ये ट्रिक काम कैसे करती है एक बार वो समझ लीजिए, फिर हम इसके ट्राई these के जो पार्ट्स है वो करेंगे। ज़रा देखिए यहाँ इसका एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है। ए बी सी का मतलब क्या हुआ, ये 100 प्लेस है, ये मल्टीप्लिकेशन नहीं है, ए मल्टीप्लाई बी मल्टीप्लाई सी नहीं है, ये, ये वंस प्लेस, ये टेंस प्लेस, ये 100 प्लेस है। जैसे कि 153 होता तो ये 1 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 3 नहीं होता, वैसे ही मतलब ये एक्सपेंडेड फॉर्म करते हैं तो 100 मल्टीप्लाई में, आ, 100 प्लस 50 प्लस कितना होता 3, वैसे ही ये है। तो ये ए के लिए हम 100 प्लेस पर होने पर 100 A plus 10 B plus C, ये हो गई ये। इसी तरीके से सी ए बी फॉर्म है, ये होगी 100 सी प्लस Ten A plus B and this one hundred, क्योंकि हंड्रेड प्लेस पे बी है तो हंड्रेड बी, टेंस प्लेस पे सी है यहाँ पर तो ये टेन सी हुआ, प्लस में ए का ए। देखिए यहाँ पर एक तो ये है हंड्रेड ए, एक ये है टेन ए, लाइक टर्म्स जोड़ेंगे तो इनका बना hundred, one hundred ten and one, one hundred eleven A. फिर बारी आती है बी की, यहाँ टेन बी है, यहाँ वन बी है, इलेवन बी हो गया ये, इलेवन बी प्लस में हंड्रेड बी कितना हुआ वन हंड्रेड इलेवन बी। इसी तरीके से सी, एक सी ये है, एक सी ये है, एक सी ये है, तो ये भी क्या हुआ one plus hundred one hundred one plus ten one hundred eleven C. अब सब में वन हंड्रेड इलेवन कॉमन आ गया तो यहाँ बचा ए, इसमें बचा बी और इसमें बचा सी। वन हंड्रेड इलेवन को हम लिख सकते हैं thirty seven multiply three A plus B plus C, मतलब जो भी नंबर मिलेगा वो वन हंड्रेड इलेवन से भी पूरा पूरा डिवाइड होगा, वो थर्टी सेवन से भी पूरा पूरा डिवाइड होगा और वो थ्री से भी डिवाइड होगा, साथ ही साथ वो तीनों नंबरों के एडिशन से भी डिवाइड होगा पूरा का पूरा। तीनों नंबरों, तीनों डिजिट्स को प्लस करें तो जो नंबर बनता है वो उससे भी पूरा पूरा डिवाइड होगा। तो ये ट्रिक्स यहाँ पर एक नहीं चार बन सकती है और भी इसको बदला जा सकता है। क्लियर हो रहा है? फिलहाल आपके सामने चार ट्रिक बन सकती है। वो थर्टी सेवन से डिवाइड हो सकता है, कोई रिमाइंडर नहीं बचेगा। थ्री से डिवाइड हो सकता है, कोई रिमाइंडर नहीं बचेगा। वो तीनों डिजिट्स को प्लस करके जो नंबर बनता है उससे डिवाइड हो सकता है, कोई नंबर नहीं बचेगा, कोई डिजिट नहीं बचेगा। इसी तरह ट्रिपल वन से, या फिर जो नंबर यहाँ मिलेगा उसको इससे मल्टीप्लाई करने में जो नंबर मिलेगा उससे भी पूरा पूरा डिवाइड होगा। इस तरह से कई ज़्यादा आ जाते हैं। Is that clear? Good. तो अब क्या करेंगे, तो इस तरीके से हमने ये प्ले कर लिया। अब हम करते हैं ये प्रैक्टिकल जो इसमें दे रखा है, पार्ट्स दे रखे हैं कि अगर फोर हंड्रेड सेवनटीन किसने सोचा, सुंदरम ने सोचा होता तो क्या होता। क्वेश्चन नंबर पढ़ लेते हैं। Check what the result would have been if Sundaram had chosen the numbers shown below, कि रिजल्ट क्या होता जब अगर सुंदरम ने इन नंबरों, जो पहले सोचा था उस नंबर के मुकाबले में अगर ये नंबर कोई सोचा होता तो ए बी सी फॉर्म की बजाय ये नंबर जो सोचे होते तो क्या होता। ठीक है, चुना होता, चोजन मतलब चुना। तो यहाँ हम नंबर थॉट की बजाय नंबर चोजन लिख देते हैं। इफ नंबर चोजन चुना is equal to four hundred seventeen, तो ये हुई हमारी ए बी सी फॉर्म। अब हम निकालेंगे कौन सी, सी जो है वो इधर लेकर के आएंगे, सी ए बी फॉर्म। तो क्या होगा, सेवन इधर आ गया, सेवन फोर्टी वन आ गया, फिर बी जो है वो इधर आ जाएगा, बी सी ए फॉर्म, तो वन आगे लग गया, वन सेवन फोर हो गया। अब हम इसको प्लस करेंगे, ठीक है, A B C plus C A B plus B C A is equal to, इन तीनों को प्लस करेंगे, seven and one eight, eight four twelve, one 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 two four six seven thirteen, one one four five seven twelve one thirteen, again seven one eight four twelve one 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 two four six seven thirteen one one four five four seven twelve one thirteen one three three two, ये नंबर हमें मिला। नेक्स्ट अब क्या करेंगे, हम इसको डिवाइड करके देखते हैं। One three three two divide thirty seven, तो थर्टी सेवन की टेबल में अब मुझे नहीं आती तो क्या करूँगा, एक डिजिट यहाँ छोड़ दी और यहाँ तक का मैं नंबर लूँगा क्योंकि थर्टीन तो छोटा हो जाता है, तो एक डिजिट मैं यहाँ छोड़ देता हूँ। थ्री की टेबल में थर्टीन है वो फोर तक जा रहा है, तो अब थर्टी सेवन को फोर से करके देखता हूँ। फाइव पे तो किसी हाल में नहीं जाएगा, तो हमें एक लिमिट तो पता लग गई। फोर सेवन जा twenty eight, two four three जा twelve, twelve two fourteen, one forty eight bigger value, तो अब ये पक्का थ्री पे जाएगी, तो हम कम नंबर करने पड़ेंगे हमें। थ्री सेवन जा twenty one, one two three three जा नाइन, नाइन टू इलेवन। कई बार ये ऐसे होता है कि इससे भी ये आ, नहीं, इस जो थ्री से करते तो ये भी बड़ी वैल्यू आ जाती, तो फिर टू से करके देखते। मतलब आपको ये नहीं होता कि भाई आप वन से करो, टू से करो, थ्री से करो, या फिर कोई बड़ा नंबर ले लिया, एक लिमिट तो पता लग जाती है। ट्रिपल वन, ये हो गया, तो ये हुआ थ्री, क्लियर हुआ। थ्री माइनस वन टू और फिर three minus one two twenty two. अब इसको टू से करेंगे तो ऑब्वियसली थर्टी सेवन थ्री जा ट्रिपल वन आया है, तो थर्टी सेवन सिक्स जा ही, क्योंकि ये इसका डबल है तो सिक्स जा पे आएगा ये। तो ये पूरा पूरा डिवाइड हो गया, कोई भी रिमाइंडर इसमें नहीं बचा है। Equal to thirty seven, no remainder is obtained. तो सेम रिजल्ट आया है इसमें भी, थर्टी सेवन का मल्टीपल है ये। अब हमारे पास है नेक्स्ट नंबर, वो करते हैं। नंबर ए बी सी फॉर्म, तो वो होगा सिक्स हंड्रेड थर्टी टू, ठीक है। नेक्स्ट, अब ए बी सी यहाँ पर हमें करना है इसको इधर सी ए बी फॉर्म, तो इसका क्या होगा, सी ए बी फॉर्म के अंदर टू इधर आ गया, टू सिक्स थ्री, फिर आई बारी बी इधर जाएगा, B C A form three two six, three इधर आ गया। अब A B C plus C A B plus B C A is equal to क्या होगा, two three five six eleven one, one three four six ten two twelve one, one six seven two nine three twelve, one two two one. अब इसको डिवाइड करते हैं किससे, थर्टी सेवन से, तीन डिजिट। तो थर्टी सेवन तो हमने करके देखा था ना, और ये थ्री पर ट्रिपल वन आया तो थ्री पर ही होगा ये भी, क्योंकि इससे ज़्यादा तो इसमें थर्टी सेवन प्लस करेंगे तो ट्रिपल इससे वन ट्वेंटी टू से तो कहीं ज़्यादा नंबर आएगा, क्योंकि इसके बाद इलेवन ही जोड़ रहे हैं इसके अंदर हम, राइट। तो ये हुआ three, two minus one one, two minus one one और वन। अब अगेन ये थ्री पर जा रहा है, तो क्या हुआ वन टू टू वन, जो नंबर है वो one two two one divide thirty seven is equal to thirty three, no remainder is obtained.
कोई नम, कोई रिमाइंडर नहीं आया, कोई शेषफल नहीं बचा। डिवाइड करने के बाद यहाँ पे जीरो बचा है। सिमिलरली वन वन सेवन का ले तो A B C form one one seven, फिर सी आगे सी ए बी फॉर्म सेवन इधर सेवन वन वन, फिर B C A form one आगे वन सेवन वन, तीनों को प्लस करेंगे, A B C plus C A B plus B C A, seven one eight one nine, one one two seven nine, one seven eight one nine. तो ये क्लियरली नाइन जा भी गया, नाइन टू जा एटीन आएगा फिर। तो अब ट्रिपल नाइन को डिवाइड करना है हमें थर्टी सेवन से। थर्टी सेवन टू जा थ्री जा थ्री, तो बड़ी वैल्यू और लग रही है, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री थ्री जा नाइन टू इलेवन, है ना। ये तो हमने किया भी था। ट्रिपल वन आया, बड़ी वैल्यू है, टू से करेंगे, टू सेवन जा एटीन नहीं होता, टू सेवन जा फोर्टीन होता है। <laughs> वन टू थ्री जा six, six one seven, seventy four, two nine minus four five, nine minus seven two nine. अब फिर वही ट्रिक अपनाएंगे कि एक लिमिट पता लग जाए। एक डिजिट मैंने यहाँ छोड़ी, एक डिजिट यहाँ छोड़ दी। थ्री की टेबल में ट्वेंटी फाइव जा रहा है, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, एट पर थर्टी सेवन को एट से करूँ, एट सेवन जा fifty six, six five, eight three जा twenty four, twenty four five twenty nine, बड़ी वैल्यू आई, सेवन से करें इसको, सेवन सेवन जा forty nine, nine four, seven three three जा twenty one, twenty one and four twenty five आ गया टू फाइव नाइन। और एक आप ये भी देख सकते हो कि भाई आपको ये तो पक्का पता है कि ये पूरी तरह डिवाइड होने वाला है, है ना, क्योंकि फैक्ट है। तो आप इसमें क्या मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन वाली को डिजिट आए तो वो सेवन ही है, है ना। तो ऐसे भी करके आप फटाफट कर सकते हैं, इतना भी ना करना पड़े फिर जब कंफर्म्ड है कि ऐसा कुछ पूरा मल्टीपल होने वाला है ये। तो ये रहा आपका आंसर, इसमें आया हमारा twenty seven, no remainder is obtain, इसमें भी कोई रिमाइंडर हमें नहीं मिला है। ओके, वेरी गुड। तो ये ट्राई दीज हुआ क्या, अभी एक और रहता है, कोई और इसमें नहीं है इस पेज पर। अब A B C form number chosen nine thirty seven, फिर सी ए बी फॉर्म सेवन नाइन थ्री, फिर B C A form, B इधर गया, थ्री सेवन नाइन। अब इनको plus A B C plus C A B plus B C A करेंगे तो क्या मिला, seven three ten ten nine nineteen one one three four nine thirteen seven twenty zero two two nine eleven seven eighteen three twenty one. Okay, ये आ गया। अब हम करेंगे टू वन जीरो नाइन को डिवाइड थर्टी सेवन से, तो हमें जो मिला वो नंबर देखते हैं। यहाँ तक तीन डिजिट लेनी पड़ेगी, एक डिजिट यहाँ छोड़ी, एक डिजिट यहाँ छोड़ी, थ्री डिजिट में सेवन पे जा रहा है, तो सेवन पे तो किसी हाल में नहीं होगा क्योंकि सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर आएगा, सेवन थ्री जा twenty one, twenty one four twenty five, बड़ी वैल्यू हो गई। सेवन के बाद जो है शायद से ये सिक्स पर भी बड़ी ही आए, फिर भी देखते हैं करके। सिक्स पे तो हमने किया था ना, ट्रिपल टू आया था, थ्री पर ट्रिपल वन आ रहा है तो सिक्स पर ट्रिपल टू आया, तो ट्रिपल टू भी बड़ी वैल्यू होगी, तो फिर सिक्स की जाए five, five seven thirty five, three five three जा fifteen, three eighteen, five, ten minus five five, ten minus eight two, twenty five बचा यहाँ, और फिर नाइन उतार दिया। अब क्या मल्टी टू फिफ्टी नाइन तो आया था ना हमारा सेवन से, तो टू फिफ्टी नाइन आ गया सेवन, तो ये आया fifty seven and no remainder is obtain. Thank you students for watching your video. इसका आप स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिएगा, ठीक है। तो ये हमने सारा कर दिया, होप सो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये है ट्राई दी टू फिफ्टी थ्री पेज का, और इसको प्लीज़ अच्छे से समझिएगा। समझने के बाद खुद के नंबर चूज कीजिए। ये करने के बाद भी इससे आपकी अच्छी प्रैक्टिस होगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए। लाइक करने के बाद सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन दबाने के बाद कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट कर दीजिए। कमेंट करने के बाद आपको लगे कि ये वीडियो किसी और के लिए भी फ़ायदेमंद हो सकता है तो प्लीज़ ये उसके साथ शेयर भी कर लीजिएगा ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। Thank you students for watching your own video. Bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्राई के साथ।